Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज एक न्यू प्रोडक्ट का रिव्यू लेके आई हूँ। देखिए, कोई भी प्रोडक्ट लॉन्च होता है ना तो अक्सर इंसान एक रिव्यू वीडियो देखता है कि किसी की वीडियो मिल जाए, आ, कुछ पॉइंट मिल जाए हमें कि हमें बाय करना है या नहीं करना है, इसके रिजल्ट कैसे रहेंगे। तो ये उन लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल होने वाली है क्योंकि आप इसमें जान पाओगे कि हमें ये प्रोडक्ट लेना है या नहीं लेना है। मैं इसके रिजल्ट बताने वाली हूँ कि क्या इसके रिजल्ट मिलेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस प्रोडक्ट की प्राइस। तो इसका प्राइस है थ्री नाइन्टी नाइन। मैंने कहा था ना कोई भी सीरम है तो उसका प्राइस जो है वो इर्द गिर्द ही रहता है फाइव हंड्रेड के, या तो फाइव नाइन्टी नाइन होगा या फोर नाइन्टी नाइन होगा या थ्री नाइन्टी नाइन होगा। तो इसका प्राइस थ्री नाइन्टी नाइन है। डिस्काउंट की बात करें तो दस बीस रुपये डिस्काउंट रहेगा, थ्री एट्टी या थ्री सेवेंटी तक का ये आपको पड़ जाएगा। बाकी उससे ज़्यादा उम्मीद ना करें तो ज़्यादा अच्छा है, थ्री नाइन्टी नाइन ही मान के चलें। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें ग्लाइकोलिक एसिड है जो कि ग्लो का काम करता है, साथ में इसमें हाइलुरोनिक एसिड है जो एजिंग में काम करता है। हालांकि ये प्रोडक्ट सिर्फ दो क्लेम कर रहा है, एक ग्लो का और दूसरा ब्राइटनिंग का, ठीक है। लेकिन हाइलुरोनिक एसिड है तो ये एजिंग में भी वर्क करेगा। इसके अलावा इसमें शुगर कैन भी है। अब बात जान लेते हैं इसके रिजल्ट कि क्या इसके रिजल्ट रहेंगे, हमें क्या बाय करना चाहिए, हमारी स्किन इसमें ब्राइट होगी, क्या ग्लो करेगा। तो देखिए ग्लो तो ये करेगा, ठीक है, ये तो मैं कह रही हूँ कि हाँ आप रिजल्ट देखोगे इसमें सात दिन के अंदर आप देखोगे आपका स्किन ग्लो कर रही है। लेकिन जो ब्राइटनिंग का क्लेम है ना, ये बिल्कुल सरासर गलत है। ब्राइटनिंग में कोई भी हेल्प नहीं मिलेगी, चाहे आप इसकी एक बॉटल ट्राई करो चाहे दूसरी ट्राई करो, ब्राइटनिंग में कोई भी हेल्प नहीं करेगा, ये सिर्फ करेगा ग्लो पे काम, ठीक है। हाँ, हमें सिर्फ एक ग्लोइंग स्किन चाहिए क्योंकि कई लोगों की स्किन काफ़ी हेल्दी होती है, ना एक्ने की प्रॉब्लम होती है, ना पोर्स होते हैं, ना ब्लैक हेड्स होते हैं, ना डार्क स्किन होती है, स्किन भी काफ़ी अच्छी खासी होती है, काफ़ी ब्राइट होती है। तो उन्हें सिर्फ चाहिए होता है कि एक ग्लो रहे हमारे फेस पे, ड्राइनेस ना रहे, है ना। तो उस केस में आप इसको ट्राई कर सकते हो। सिर्फ ये ग्लोइंग के लिए ये प्रोडक्ट है, बाकी ब्राइटनिंग वगैरह के लिए नहीं है। हाइलुरोनिक एसिड है तो एजिंग में ये वर्क करेगा, बाकी ब्राइटनिंग पे कोई भी इस पर नज़र ना डाले। मुझे पता है जो मेरे सब्सक्राइबर है ना, उनका जो ज़्यादातर जो फोकस रहता है वो वाइटनिंग पे ही रहता है, तो इसीलिए मैं ये पॉइंट क्लियर कर दे रही हूँ कि इसमें ब्राइटनिंग देख के इस प्रोडक्ट को ना लें, ठीक है। सिर्फ ग्लो देख के अगर लेना चाह रहे हैं तो इस प्रोडक्ट को आप बाय कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अपने किसी नए प्रोडक्ट के साथ, वीडियो के साथ। अब तक के लिए बाय बाय।